लाल चूनर से सज गया माँ का दरबार, फूल बरसाने को मन है बेकरार। तो चलिए इन नौ दिनों के पर्व को कुछ खास बनाते हैं, माँ दुर्गा को बुलाते हैं। अश्विन महीने के नवरात्रि को शारदीय नवरात्रि कहा जाता है, जिसकी शुरुआत पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार तेईस से शुरू होगी। नवरात्रि के नौ दिनों में माँ दुर्गा के नौ रूपों की पूजा करना कल्याणकारी होता है। पंचांग के अनुसार साल में चार बार नवरात्रि का पर्व मनाया जाता है, जो अश्विन, चैत्र, माघ और आषाढ़ के महीने में पड़ती है। अश्विन और चैत्र के महीने में पड़ने वाली नवरात्रि माँ दुर्गा के भक्तों के लिए विशेष होती है। वहीं माघ और आषाढ़ के महीने में पड़ने वाली नवरात्रि तांत्रिकों और अघोरियों के लिए महत्वपूर्ण मानी जाती है, जिसे गुप्त नवरात्रि कहते हैं। नवरात्रि के नौ दिनों में भक्त माँ दुर्गा की भक्ति में लीन रहते हैं और दिन रात उनकी उपासना करते हैं। आपको बता दें कि नवरात्रि की शुरुआत रविवार पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार तेईस से होगी और तेईस अक्टूबर दो हज़ार तेईस को नवरात्रि समाप्त होगी। वहीं चौबीस अक्टूबर विजयादशमी या दशहरा का पर्व मनाया जाएगा। आइए आपको बताते हैं नवरात्रि का शुभ मुहूर्त। अश्विन महीने की तारीख चौदह अक्टूबर दो हज़ार तेईस की रात ग्यारह बजकर चौबीस मिनट से शुरू होगी। ये पंद्रह अक्टूबर के दोपहर बारह बजकर बत्तीस मिनट तक रहेगी। उदया तिथि के अनुसार शारदीय नवरात्रि की शुरुआत पंद्रह अक्टूबर से होगी। साल में दो बार चैत्र नवरात्रि और शारदीय नवरात्रि में मां दुर्गा की विधि विधान से पूजा की जाती है। हालांकि गुप्त नवरात्रि भी आती है, लेकिन चैत्र नवरात्रि और शारदीय नवरात्रि की लोक मान्यता ज्यादा है। इस नवरात्रि माता भक्तों को दर्शन देने के लिए घोड़े पर सवार होकर आ रही हैं। शक्ति का स्वरूप माने जाने वाली माता दुर्गा को समर्पित यह नौ दिन बेहद कल्याणकारी होते हैं। इन नौ दिनों में माता दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा की जाती है और पूरे भारत में भक्ति और उल्लास का माहौल होता है। मेरी और मेरी टीम की तरफ से आपको शारदीय नवरात्रि की बधाइयाँ।